चलिए पॉलिटी में हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं। संविधान की इस विकास यात्रा में हमने आपको बाखूबी प्रेसिडेंट पढ़ाए, फिर हमने आपको वाइस प्रेसिडेंट पढ़ाए, और फिर हमने आपको बहुत अच्छे से गवर्नर एक ही लेक्चर में वाइंड अप करके दिए, क्योंकि हमने करणदीप प्रेसिडेंट पढ़ रखे थे। ओके, प्रेसिडेंट को कोई कर नहीं सकता, प्रेसिडेंट पढ़े जा सकते हैं। कहते हैं हमने प्रेसिडेंट कर लिए। <laughs> ये लाइनें कितनी अजीब सी हैं। इसके बाद अब हमें कहाँ बढ़ना है? स्टेट एग्जीक्यूटिव में, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव में, यानी कि यूनियन एग्जीक्यूटिव में प्रेसिडेंट के बाद कौन आता था? Vice president. Vice president के बाद कौन आता है? Prime minister. तो अब हम Prime Minister को पढ़ेंगे, फिर हम इनके साथ Chief Minister पढ़ लेंगे, मैच हो जाएंगे दोनों। देखिए, हमारी कंट्री में parliamentary system of government follow किया जाता है, जिस सिस्टम के तहत ये बात क्लियर है कि जो प्रेसिडेंट हैं वो एक तरह के नॉमिनल एग्जीक्यूटिव हैं, that is the de jure executive, और जो Prime Minister हैं वो रियल एग्जीक्यूटिव है, that is the de facto executive. इसका मतलब क्या हुआ? President head of the state हैं, लेकिन Prime Minister head of the government है, जो मैं पहले दिन से ही समझा रहा हूँ। चलिए अब इस पहले कंसेप्ट को ही हम समझ लें कि इसका मीनिंग क्या होता है डिज्योर और डी फैक्टो, ताकि आप चीज़ों को क्लियरली अंडरस्टैंड कर पाएँ। देखिए, ऐसा होता है कि यहाँ पे आपने बहुत से एनआरआई देखे, बहुत से एनआरआई देखे ना, पंजाब में एनआरआई के घर देखे। यूजुअली वो जो हाउस होल्ड होता है तो उसके जो यूजुअल मेंबर्स हैं, क्या वो उस हाउस होल्ड में रह रहे हैं? जब आप किसी गांव में जाते हैं या तो किसी के भी पास जाते हैं तो वो क्या कहते हैं, ये फलाने का घर है, ये फलाने का घर है, ये फलाने का घर है, है ना? वो उसी का होता है। क्यों? क्यों? रजिस्ट्रेशन उसके नाम पे है, लीगली वो घर का टाइटल उस पर्सन को बिलोंग करता है। In the in the eyes of law और by law that house belongs to that person, है ना? So jurisdictionally de jure, jurisdictionally it belongs to that person. वो यहाँ नहीं है, वो एनआरआई है। तो यूजुअल मेंबर उस हाउस होल्ड के कौन है, आप उनका नाम लोगे कि मिस्टर सराय और उनकी फैमिली, सराय एंड फैमिली। और ज़्यादा मशहूर उस गांव में सोच लो ये लड़की हो रखी है हर कबल, कहते ये तो बड़ा काला घर आ, ऐसा करके, ठीक है जी। और कोई चवल कह ले, कोई कुछ कह ले, वो गांव के लोग आपको पता ही है, देर वेरी वेरी नॉटी, तो ऐसे ही बुलाते हैं। तो अब ये उनका घर है, ठीक है जी, लेकिन सही में रहन कौन रहे हैं वहाँ पे, सही में कौन रह रहे हैं? Actual occupant of the house कौन है, रियली उनको ऑक्यूपाई किसने रखा है घर ने? तो वो बसरा एंड फैमिली ने।
तो मोस्टली रह कौन रहा है? और हरप्रीत थोड़ी रह रहे हैं। तो क्या वो घर मेरा हो गया लीगली? लीगली मेरा है क्या? टाइटल मुझे बिलोंग करता है क्या? ऑनरशिप मेरी है क्या? लेकिन एट प्रेजेंट फैक्ट क्या है, मौके वारदात पे वाक्य हालात क्या है, मैं हूं उस घर में। तो इन प्रैक्टिस क्या है यहां इस समय, उस घर का ऑक्यूपेंट कौन हूं मैं? इन प्रैक्टिस मैं हूं, इन लॉ सराय फैमिली है। आई बात समझ में? तो फैक्ट क्या, इन फैक्ट वहां पर कौन प्रेजेंट है? अगर इन फैक्ट्स आप देखें, वहां पर सेंसस का डाटा लेने वाले हैं, तो इन फैक्ट्स कौन सी फैमिली है? बसरा। बट इन लॉ कौन सी फैमिली है? सराय। ये बाय लॉ हुआ, बाय ज्यूरिसडिक्शन हुआ, डिज्योर हुआ। ये in fact, in practice, in reality वहां पर जो हो रहा है ये क्या हुआ? By the fact, that is de fact. De fact clear हुआ? डिज्योर एंड डी फैक्ट। अब हमारी कंट्री की अगर हम बात करें तो क्या होता है? अच्छा, अच्छा इसको थोड़ा श्रीड मैनर में समझाऊं तो कैसा होता है, ऐसे कुछ उदाहरण हैं, समझो। जैसे एक लंबे समय तक, अच्छा हमारे पंजाब में क्या होता है या पूरे ऑल ओवर इंडिया क्या होता है, बहुत सी पंचायती सीटें जो हैं वो रिजर्व है वुमेन के लिए, और इसी तरह से लोकल बॉडी में 33% रिजर्वेशन है वुमेन को, तो वुमेन खड़ी है एज अ काउंसलर। तो अब इन लॉ बाय जुरिस्डिक्शन तो काउंसलर वो वुमेन है, क्योंकि लीगली तो स्टैंप उसको बिलोंग करती है, लेकिन इन प्रैक्टिस प्रधान बना घूमता उसका पति या उसका पिता, तो डी फैक्टो काउंसलर कौन हुआ? उसका पति। ऐसा कहावत बन सकती है, एग्जाम्पल दे रहा हूं, समझ में आई बात? डिज्योर और डिफेक्ट। औरत का सिर्फ चेहरा इस्तेमाल किया, सिर्फ नाम इस्तेमाल किया, लेकिन सारे लोग जाते हैं उसके पति के पास हैं, वो खुद भी ऐसे नाम अपना छापता है बड़े बड़े होर्डिंग में, जैसे वो खुद ही काउंसलर है, है ना। और एट the end लिख देते हैं, हम पढ़ते भी नहीं है, लिख देते हैं, लिख दिया जाता है काउंसलर पति, पति लिख देते हैं at the at the end side में, माड़ा जा, ऐसे होता है। हिंदी स्टूडेंट को माड़ा जा मैंने हल्का सा, तो ये सिस्टम होता है काउंसलर पति। ओके, ऐसा होता है कि नहीं होता कि मैं झूठ बोल रहा? होता है ना, this is the reality ना। अच्छा उदाहरण है कि बिहार में राबड़ी देवी मुख्यमंत्री बनी, अब बाय लॉ तो वो बनी है, है ना, मतलब, पर सही मायने में मुख्यमंत्री कार्यभार, कामकाज असल मायने में बैक स्टेज कौन कर रहा है? लालू। तो ऐसे कह सकते हैं राबड़ी डिजोर, लालू डी फैक्टो। लेकिन मैं अब एक बहुत ही ग्रेसफुल नेम है, मैं नहीं लूंगा। कुछ पार्टियां उन्हें बदनाम करती रही, जैसे एक लंबे समय तक देश के प्रधानमंत्री रहे डॉक्टर मनमोहन सिंह।
अब चुनाव तो उनका किया आपने सब कुछ, लेकिन बहुत सी शैतान पार्टियों का आरोप क्या रहा उन पर कि सही मायने में कमान किन के हाथ में रही? श्रीमती के, सोनिया जी के। तो यहाँ पे वो कह रहे हैं कि सोनिया जी डिफेक्टो, ऐसा डिबेट में कहते हैं अरे सोनिया जी डिफेक्टो है भाई। आप लोग डिबेट देखना ऐसे करते हैं, अरे मनमोहन जी तो डिज्योर थे, लेकिन रियलिटी में कॉन्स्टिट्यूशनली ऐसा नहीं है। Constitutionally elected prime minister is always de facto. Prime minister actually में ऑलवेज डी फैक्टो ही रहेगा। लेकिन अब हमने इसको और सरल भाषा में समझने के लिए समझा कि किसी कानूनी तौर पे कोई अपॉइंटेड कर कोई और रहा है तो de jure and de facto, समझ आ गया? मतलब डी ज्योर के पीछे लीगल सैंक्शन होती है, डी फैक्टो के पीछे लीगल सैंक्शन नहीं होती। ये लाइन इंग्लिश में लिखी हुई है हर जगह पे, इतना समझाने के लिए इतनी कहानी बताई। तो कहीं आप डी डी फैक्टो को इलीगल ना ना समझ लें कि उसको लीगल सैंक्शन नहीं है तो वो इलीगल है, नहीं, ध्यान से समझें। ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं जो किसी लीगली अप्रूव्ड ऑर्गेनाइज्ड मैनर में आए हुए डॉक्यूमेंट या प्रोसेस में मेंशन नहीं होती, फिर भी बहुत सारी कंपनीज, बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स और बहुत सारे बायर्स उन चीज़ों को फॉलो करते हैं। जैसे अगर आप क्रैश टेस्ट की बात करें तो स्कॉर्पियो को ज़ीरो मिला है, लेकिन अगर आप बात करें कम्युनिटी की, खास तौर पर पंजाब की, तो उनको स्ट्रेंथ के नाम पे क्या जचती है? स्कॉर्पियो। लेकिन सेफ्टी टेस्ट में क्या मिला है? ज़ीरो। लेकिन वो लोग लेते ही किस लिए हैं? सेफ्टी के लिए। ये क्या हुआ फिर? डिज्योर मैनर में जीरो है, डी फैक्टो में वो सुपरस्टार है। कंपनी भी इसी दम पे धड़ाधड़ बेचती है क्योंकि उसे पता है जीरो स्कोर हमारे गेम में काम ही नहीं करता, क्योंकि हमारे बायर को हमारे साइज से ही पता है कि हम कितने मजबूत हैं, क्योंकि देश में बात एक ही चलती है, महिंद्रा का लोहा, जहां नाम ये चढ़ गया कहानी खत्म हो गई। क्योंकि लोग कहते हैं जिनका लोहा पचास साल से नहीं खत्म हुआ, ट्रैक्टर अभी भी खड़ा है, उसको किसी सर्टिफिकेशन की जरूरत क्या है? समझ आए? मतलब आप खुद ही इन प्रैक्टिस इतना करने जा रहे हैं, इन प्रैक्टिस वो चीज़ इतनी प्रचलित हो चुकी है कि अब वो मान्यता ही हो गई है, लेकिन उसको कोई मान्यता प्राप्त नहीं है, उसको कोई कानूनी मान्यता प्राप्त नहीं है या उसको लीगल सर्टिफिकेशन कुछ नहीं, उसमें सब जीरो जीरो है, बट अब मान्यता ही हो गई है। ऐसे भारत भर में बहुत से लोग पड़े रहते हैं ना कि हम सब कोई कभी ना कभी परेशान होकर उनके पास जाते हैं ना, किडनी की प्रॉब्लम, एक बार गंगानगर गए हो, सबके मुँह से गंगानगर होगा वो। जितने भी हॉस्पिटल उस शहर में सारे डिज्योर हैं, कानूनी तौर पे मान्यता प्राप्त हैं, डिग्रियां प्राप्त डॉक्टर हैं, सब कुछ है, लेकिन मान्यता ये बनी है कि वो गंगानगर वाला जो देगा उससे किडनी ठीक हो जाएगी, वो इन प्रैक्टिस की वजह से। ये लीगल है।
इसी दम पर बहुत लंबे समय से एलोपैथिक वाले आयुर्वेदिक को कहते हैं ना कि उसमें क्या कॉम्पोजिशंस हैं, क्या सॉल्ट हैं, तो किसी को क्लियर ही नहीं है। एटलीस्ट हमारे साइड इफेक्ट्स तो क्लियर हैं, एटलीस्ट हमारी कॉम्पोजिशंस तो क्लियर है ना। ये सारा लीगल प्रोसेस फॉलो करके सारा कुछ हो रहा है। अब वैद हकीम ने आपके मुंह में कौन सी गोली डाल दी, आपको तो नहीं पता ना क्या डाल दिया आपके मुंह में। हमने तो एटलीस्ट आपको एक टैबलेट दी, प्रोसेस फॉलो किया, आपको तो कोई टेंशन नहीं दी। वहाँ पर क्या होता है कि मेरी रोटी में डाल करके, फिर गुड़ में डाल के, कई बार चूरी बना के पता नहीं किस क्या क्या ही डाल देते हैं कि आ ले लो मुँह च पान, पान में नहीं डाल देते। ये तरीके अपनाते हैं, हंसने की बात है, कभी पान में डाल के कह देते हैं और उनका डायलॉग भी होता है, इनू बस मुँह च ला लो तुम तो फिर ठीक हो। आई बात समझ में? वो क्या हुआ इन प्रैक्टिस। लेकिन इनकी जो पत्तों में आई है गोली, ये क्या है? डिज्योर बाय लॉ, ओके, क्योंकि ड्रग डिपार्टमेंट की तरफ से इसे सहमति मिली है। अब उनके पान में डाली हुई इस चीज़ को किसी ड्रग डिपार्टमेंट ने कोई सहमति नहीं दी है। अब उससे आपका गला कट जाए तो आप किसी पे क्लेम नहीं कर सकते। गोली से अगर आपको कुछ हो गया है तो you can claim it कि भाई आपकी गोली थी ये जो भी, और उसकी अब कोई एक्सपायरी भी नहीं है। कभी बना के जड़ी बूटी खुद दादाजी भूल गए, एक बक्से से निकल आई कि निकल आई निकल आई, बस अब वो देने लग गए। इसकी वैलिडिटी है कि ये छः महीने बारह महीने में एक्सपायर हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है वो चल ही इसलिए रही है क्योंकि उस, उसका असर है और लोगों का विश्वास है, उसे विश्वास से दम मिलता है। इसी तरह से आप लोग हर पाँच पाँच बरस पे वोट करके कुछ लोगों पे विश्वास जताते हो। जिन पर आप विश्वास जताते हो वो आपके लिए सरकार बनाते हैं। मतलब वाकया हकीकत यह है कि इस समय आपका विश्वास उन पर है। इन प्रैक्टिस संविधान की सभी शक्तियां, राज्य की सभी शक्तियां वो इस्तेमाल करेंगे। सभी दायित्व इन प्रैक्टिस उनके हैं, लेकिन कानूनी तौर पर कॉन्स्टिट्यूशनली सभी पावर और सभी दायित्व राष्ट्रपति के हैं। तो राष्ट्रपति डिज्योर हैं, Prime Minister डी फैक्टो हैं। कहानी समझ में आ गई?
Yes sir.
तो राष्ट्रपति ऑलवेज डिज्योर पोजीशन को ही रिप्रेजेंट करेंगे, क्योंकि president head of the state है। प्रेसिडेंट में ही एग्जीक्यूटिव की सारी पावर वेस्टेड है। सारे लॉज प्रेसिडेंट के नाम से जाने जाते हैं। प्रेसिडेंट ही कंट्री को सिंबलाइज करते हैं। प्रेसिडेंट के ही द्वारा, प्रेसिडेंट के ही नाम पर सारे इंटरनेशनल अग्रीमेंट ट्रीटीज असाइन होती हैं। प्रेसिडेंट के ही द्वारा सारे international diplomats, ambassadors, high commissioners exchange किए जाते हैं। प्रेसिडेंट के ही नाम पर प्रत्येक कार्य होता है, लेकिन सही मायने में कर कौन रहा है और करवा कौन रहा है?
किसके नाम पे हो रहा है? राष्ट्रपति। तो जिसके नाम पर होगा ऑथराइजेशन कॉन्स्टिट्यूशन ने उसी को दी है, तो लीगल मान्यता उसी को प्राप्त है, सैंक्शन उसी को मिला हुआ है, जुरिस्डिक्शन उसी का फॉलो करता है।
Yes.
लेकिन करवा कौन रहा है और कर कौन रहा है? जिसको सही मायने में इस वक्त के लिए, समय के लिए जिस पर विश्वास जताया गया है, जिसको चुना गया है इन प्रैक्टिकलिटी वो काम करने के लिए, यानी कि in fact, in factual position वो पर्सन काम करेगा वो वाला, और वही पर्सन के कहने पे ही काम होगा भी, करेगा भी वो, करवाएगा भी वो। तो वो कौन है? The prime minister. तो Prime Minister की पोजीशन फैक्चुअल है, प्रेसिडेंट की पोजीशन जुरिस्डिक्शनल है। Prime Minister की पोजीशन फैक्चुअल है, प्रेसिडेंट की पोजीशन जुरिस्डिक्शनल है। प्रेसिडेंट की पोजीशन परमानेंट है, प्रेसिडेंट का ऑफिस परमानेंट है। Prime Minister की पोजीशन फैक्चुअल है, पर परमानेंट नहीं है, क्योंकि वो जुडिस्डिक्शनली सैंक्शनड नहीं है, लीगली सैंक्शनड नहीं है। वो सिर्फ तब तक हैं जब तक जिन्होंने विश्वास जताया था वो विश्वास जताए रखेंगे। जब विश्वास गया, प्रधानमंत्री भी गए, प्रैक्टिस बदली, प्रधानमंत्री भी गए। आई बात समझ में?
Yes.
तो Prime Minister बाय प्रैक्टिस हैं, बाय फैक्ट हैं। तो इसको ऐसे कह सकते हैं एक आइडियल है और एक रियल है, आइडिया वर्सेस रियलिटी। तो एक यदि आइडिया है तो दूसरा रियल है। आइडिया प्रेसिडेंट है, रियल Prime Minister है। आई बात समझ में?
Yes, sir.
Theory president है, प्रैक्टिकल Prime Minister है। ऑन पेपर प्रेसिडेंट है, ऑन फील्ड Prime Minister है। इन लॉज प्रेसिडेंट है, in fact president Prime Minister है। स्टेट और कॉन्स्टिट्यूशन वाइज प्रेसिडेंट है, जनता वाइज, लोगों वाइज Prime Minister है। सब समझ आ गया? बाहर नहीं क्लियर? तो अब क्लियर है कि डिज्योर और डिफेक्टो कौन है। अब जिंदगी में कभी इसमें गड़बड़ाओगे, अक्सर बच्चे भूल, डिज्योर ऐसे तो नहीं याद करना चाहिए। वो डिज्योर हैं तो वो हैं कौन? कौन? प्रेसिडेंट। ये डिफेक्टो हैं तो ये हैं, ओके, Prime Minister. कहानी क्लियर?
Yes.
Constitution में ऐसा ही होना भी चाहिए ना। कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा क्यों होना चाहिए? कॉन्स्टिट्यूशन अपने आप में fundamental law of the land है। तो कॉन्स्टिट्यूशन किसी ना किसी को तो यार लीगली ऑथोराइज करेगा ना यार, है ना। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन जिसे लीगली ऑथराइज कर दे, कॉन्स्टिट्यूशन अपने आप में एक लीगल डॉक्यूमेंट है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन इनेक्ट हुआ है ना 26 नवंबर 1949 को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने पैसे कॉन्स्टिट्यूशन इनेक्ट ही किया।
Yes. Yes.
वो कमेंस हुआ है 26 जनवरी 1950 को। इनेक्टमेंट पहले हुआ है, कमेंसमेंट बाद में हुआ है। इनेक्टमेंट होते ही वो लीगल हो गया। तो constitution fundamental law of the land होने के साथ साथ constitution constitutional law of the land होने के साथ साथ कॉन्स्टिट्यूशन अपने आप में लीगल डॉक्यूमेंट है। और लीगल डॉक्यूमेंट जो भी टाइटल जो भी अथॉरिटी दे रहा है लीगल दे रहा है। तो ऐसे में वो किसको दी जा रही है? जो कॉन्स्टिट्यूशन की आत्मा को, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन किसकी वाणी है? राज्य, भारतीय राज्य की, स्टेट की। तो जो स्टेट के आइडियल्स को, जो स्टेट की एस्पिरेशन को, जो स्टेट के ऑब्जेक्टिव्स को, स्टेट के प्रिंसिपल्स को रिप्रेजेंट कर रहा है वो कॉन्स्टिट्यूशन है। और कॉन्स्टिट्यूशन ने एक position of office holder custodian create की है। कस्टडियन कौन है वो? It is the functionary. कौन सा फंक्शनरी है वो? Functionary of the nation, functionary as an head of the state, that is the president. But constitution एक समय बना, स्टेट एक समय में बना, उसके समय में एक ऑफिस ऑफ प्रेसिडेंट बना। लेकिन ये कैसा अन्याय होगा कि उस समय में बने हुए उस कॉन्स्टिट्यूशन, उस समय में बने उस राज्य और उस समय में बने हुए उस राष्ट्रपति का दफ्तर पीढ़ियों दर पीढ़ी लोगों को और उनके एस्पिरेशंस को रिप्रेजेंट करता रहेगा। ये किसने कह दिया था? 1950 का देश अलग था, उन्नीस दो हज़ार इक्कीस का देश अलग है, तब की ज़रूरतें अलग थी। 1970 में रोटी कपड़ा मकान एक वादा हुआ करता था, एक ज़रूरत थी। आज रोटी कपड़ा मकान और डाटा इंटरनेट एक ज़रूरत है, तब तो नहीं था। ये बदलती ज़रूरतों को कैसे भांपें, कैसे असरटेन करें? भांपने का मतलब असरटेन, कैसे भांपें, कैसे असरटेन करें? उस समय में, मौजूदा समय में बस रहे लोगों की इच्छाओं को जान के। लोगों की इच्छाएँ कैसे पता लगें? लोग अपनी इच्छाओं की अभिव्यक्ति करें वोट डाल के। और वोट किसको करें? जो पार्टी लोगों की इच्छाओं की पूर्ति करे, अपने मैनिफेस्टो के वाया एक्सप्रेस करके खुद को। तो लोगों ने उस समय के भारत में बस रहे उस समय के लोगों ने वाक्य हालात में किस पर विश्वास रोपित किया, किस पर विश्वास स्थापित किया? उस समय के रिप्रेजेंटेटिव्स पे। और उस समय के रिप्रेजेंटेटिव्स में से जिस पार्टी के सबसे ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव हो गए, मेजॉरिटी में आ गई जो लोकसभा में, उस पार्टी ने और उस पार्टी के जो आगे एमपीज हैं उन्होंने किस पर विश्वास स्थापित किया? अपने एमपी दल के नेता पे। और वो एमपी दल के नेता को फिर उस समय की ज़रूरतों की पूर्ति, उस समय के लोगों की इच्छाओं की पूर्ति के लिए हमेशा से स्थापित एक राष्ट्रपति का दफ्तर Prime Minister अपॉइंट करता है। ये क्या है भाई?
वो पता होना चाहिए कोरोना काल में छींक वर्जित है। समझ आई बात? आई बात समझ में? तो ये किया, दरवाजा खोलो, वायरस निकलने दो यार, टेंशन हो जाती इनके वायरस भी आपको पता है। ये खुद रोटी उनको डालते हैं, बर्गर खुद खाते हैं, मेटामॉर्फोसिस हो रखे हैं इनके वायरस अंदर, छठवां सातवां स्ट्रेन बन गए हैं। क्या समझा रहा था ये रूहानी लेक्चरों में ऐसी अड़चने आ जाती हैं जब छींका झांकी की तो प्रॉब्लम आ जाती है। मैं क्या कह रहा था, तो Prime Minister में हाँ तो उनको अपॉइंट करेंगे। आज की इच्छा, आज के लोगों की एस्पिरेशन उस Prime Minister में दिखी है। तो प्रेसिडेंट अपनी उस जुरिस्डिक्शनल अथॉरिटी के वाया, क्योंकि Prime Minister को प्रेसिडेंट ने फिर अपॉइंट किया, इसलिए तो ये कंसेप्ट रखा, वरना जनता के द्वारा चुनी गई पार्टी का नेता सीधा ही ना प्रधानमंत्री होता। तो प्रधानमंत्री को अपॉइंट करके क्या कहा जा रहा है, एक अनंत समय से चला आ रहा राष्ट्रपति का दफ्तर जो अनंत समय तक चलेगा, जिसके ऑफिस होल्डर बदलते रहते हैं, ऐसे में एक प्रधानमंत्री को नियुक्त किया गया और क्या कहा कि जितनी भी लीगल पावर मेरी हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन ने मुझे दी हैं, जो मुझे देश के सिद्धांतों के अकॉर्डिंग, मूल्यों के अकॉर्डिंग और फाउंडिंग फादर्स के विजन के अकॉर्डिंग ही इस्तेमाल करनी है, लेकिन कोई भी चीज़ अनुपयोगी है यदि उस समय में बस रहे लोगों की इच्छाओं की पूर्ति ना कर सके, तुम इच्छाओं की पूर्ति पता करके लाओ। मैं देश के मूल्य, सिद्धांत और फाउंडिंग फादर के विजन के अकॉर्डिंग जो सारी शक्तियां हैं, उन शक्तियों का इस्तेमाल तुम्हें करने दूंगा देश की इच्छा की पूर्ति खातिर। लो करो, कानूनी अधिकार मेरा है, लेकिन जनतांत्रिक अधिकार तुम्हें देता हूं, क्योंकि जनता ने तुम्हें चुना है। इन फैक्ट तुम रहो, इन लॉ मैं हूं, इन प्रैक्टिस तुम रहो, इन थ्योरी मैं हूं, इन लीगल सैंक्शंस मैं हूं, without legal sanction, with the sanction नहीं, सरकार विद the mandate बनती है। I am with the legal sanction, you are with the mandate of the people. तुम्हें जनादेश मिला है, मुझे संविधान का आदेश मिला है, हम दोनों को साथ चलना है। तुम काम करो, मेरी वजह से काम होगा। रिलेशन समझ आया? तुम काम करो लेकिन मेरी वजह से ये काम होगा, क्योंकि मैं ऑथराइज करता हूं तुम्हें, लेकिन अथॉरिटी मेरी है। इसलिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर प्रेसिडेंट को एड एंड एडवाइस करने के लिए रखे गए, क्योंकि अथॉरिटी सारी प्रेसिडेंट की है। क्योंकि executive power council of minister में वेस्टेड नहीं है, एग्जीक्यूटिव पावर प्रेसिडेंट में वेस्टेड है। इसलिए वो एग्जीक्यूटिव पावर उस समय में जनता की उस समय की एस्पिरेशन को फुलफिल करे, इसलिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बैठाई हुई है प्रेसिडेंट को एड एंड एडवाइस करने के लिए। लॉजिक समझ में आया डिज्योर एंड डी फैक्टो का? इससे अधिक समझाएं तो कंसेप्ट कंसेप्ट नहीं रहेगा, परेशान हो जाएगा। आई बात समझ में? कौन परमानेंट होगा दोनों में से? डिज्योर। किसको लीगल सैंक्शन है दोनों में से? डिज्योर। कौन एम्बेसडर डिप्लोमेट सब शेयर कर सकता है, एक्सचेंज कर सकता है? डिज्योर। कौन इंटरनेशनल अग्रीमेंट सारे करार कर सकता है? कौन वॉर और पीस कंक्लूड कर सकता है?
सारे काम कौन कर सकता है? लेकिन हो ये कब रहा है? उस समय के देश में। और उस समय के देश में देश के साथ साथ देश की जनता भी है। तो होना किसकी इच्छाओं के अनुरूप चाहिए? लोकतंत्र में तो लोगों की इच्छा के अनुरूप। वो लोगों की इच्छा लेके कौन आया? प्रधानमंत्री। तो फिर ये सब राष्ट्रपति के ही नाम पर होगा, राष्ट्रपति करेंगे, लेकिन किसके कहने पे? प्रेसिडेंट वॉर डिक्लेयर करेंगे, पीस कंक्लूड करेंगे, लेकिन अप्रूवल किसका चाहिए? पार्लियामेंट का। प्रेसिडेंट इंटरनेशनल अग्रीमेंट और ट्रीटी करेंगे, लेकिन सहमति किसकी चाहिए? उस समय के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर उसको कहेंगे, एडेड एडवाइस करेंगे तो वो करेंगे, और फिर अप्रूवल किसका चाहिए? पार्लियामेंट का। प्रेसिडेंट के नाम पे होगा, लेकिन aided advice council of minister की, अप्रूवल पार्लियामेंट का। मामला सेटल। तो क्या डी डी फैक्टो परमानेंट है? नहीं। क्या डी फैक्टो लीगल है? नहीं। क्या de facto international agreements treaty कर सकता है? नहीं। क्या डी फैक्टो एम्बेसडर और डिप्लोमेट्स एक्सचेंज कर सकता है? क्या नहीं। डी फैक्टो तो कुछ कर ही नहीं सकता, सब कुछ तो डिजोर ही कर सकता है। लेकिन डिजोर की एक परेशानी की वो डी फैक्टो नहीं है। डिजोर की बस एक ही परेशानी कि वो डी फैक्टो नहीं है। तो डिजोर को पूरी तरह से अगर कुछ करना है, सब कुछ जो होगा वो होगा उसके वाया जो फैक्चुअली है, जो सत्य में है, वो Prime Minister है डी फैक्टो। लेकिन डी फैक्टो अपने आप में कंप्लीटली सॉवरेन नहीं है, क्योंकि सॉवरेन डिजोर है, डी फैक्टो सॉवरेन नहीं है। तो डी फैक्टो कभी भी ऑटोनॉमस नहीं हो सकता, डी फैक्टो कभी भी तानाशाह नहीं हो सकता, कभी भी ऑटोक्रेटिक नहीं हो सकता, क्योंकि उसे हर काम करने की शक्ति कहाँ से ग्रहण हो रही है? डिजोर से। सैंक्शनिंग कहाँ से मिल रही है? डी फैक्टो का हर किया हुआ काम गैरकानूनी नहीं है, क्योंकि उसे कानूनी सैंक्शन प्राप्त हो रखे, डिजोर नहीं ऑथराइज किया है। आई बात समझ में? That is the relation between the de jure and the de facto. कभी भूलोगे? राष्ट्रपति प्रधानमंत्री का संबंध कभी भूलेगा? बहुत बढ़िया बात है फिर तो। चलिए आगे देखिए, हमने समझ लिया कि डिजोर और डी फैक्टो एग्जीक्यूटिव क्या होते हैं। मेन कंसेप्ट हमने यही समझा कि जो पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होता है उसमें प्रेसिडेंट नॉमिनल एग्जीक्यूटिव होते हैं, यानी कि इन थ्योरी सारी पावर उन्हीं में वेस्टेड है, वो एक्चुअल एग्जीक्यूटिव हैं, सॉरी वो इन थ्योरी एग्जीक्यूटिव हैं, लेकिन Prime Minister जो हैं वो रियल एग्जीक्यूटिव हैं। सभी शक्तियों का इस्तेमाल प्रधानमंत्री कर रहे हैं, फैक्चुअली एक्चुअली एग्जीक्यूटिव वही हैं। ये कंसेप्ट हमने आपको अभी समझाया डी फैक्टो और डिजोर के माध्यम से। अब आती है कहानी, फिर वही मैंने पहले भी समझाया था कि इस हिसाब से president head of the state हुए और prime minister head of the government हुए। Appointment of the prime minister, इसके तहत हमें कुछ चीज़ें समझनी है। देखिए वैसे तो कॉन्स्टिट्यूशन के भीतर Prime Minister की अपॉइंटमेंट के, वैसे तो कॉन्स्टिट्यूशन के भीतर Prime Minister की अपॉइंटमेंट के रिलेटेड कोई स्पेसिफिक प्रोसीजर्स नहीं बताए गए कि प्राइम का, Prime Minister का कैसे सिलेक्शन होगा या कैसे इलेक्शन होगा। कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज़ इस तरह से नहीं बताई गई, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 75 है, जिस 75 से हमें कुछ चीज़ों का अनुमान लगता है। वो क्या कहते हैं, 75 आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन का ये कहता है कि जो पीएम है, the PM shall be appointed by the president. तो यहाँ पर बात क्लियर हो गई कि प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति ही नियुक्त करते हैं, प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति ही नियुक्त करते हैं।
Yes sir.
ये एक इंपॉर्टेंट चीज़, इसके कंसेप्ट भी मैं आपको समझा चुका हूँ बहुत अच्छे से कि Prime Minister प्रेसिडेंट के वाया ही क्यों अपॉइंट होते हैं। प्रेसिडेंट वाले लेक्चर सुने, उसमें बहुत अच्छे से और बहुत खूबसूरती से ये मैंने आपको समझाया है। अब इसका गेम क्या है, देखिए मुद्दा ये है कि यहाँ पर आप ये लाइन जब पढ़ते हैं 75 में तो शायद आपको ये गलतफहमी लग सकती है कि प्रेसिडेंट किसी भी पर्सन को Prime Minister अपॉइंट कर सकते हैं। पार्लियामेंट्री सिस्टम में ये नहीं होता, ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस नहीं हुआ। इसके पीछे कंडीशन लगी हुई है और कंडीशन ये लगी हुई है कि प्रेसिडेंट सिर्फ और सिर्फ उस पर्सन को ही Prime Minister अपॉइंट करेंगे जिस पर्सन को उस पार्टी ने अपना सांसद दल का नेता चुना है जिस पार्टी को लोकसभा में मेजॉरिटी सीट्स मिली हैं। देखिए मुद्दे की बात यहाँ पर सिंपल इतनी ही आ जाती है कि अगर ये पार्लियामेंट है तो पार्लियामेंट के आपको पता है दो हाउस हैं, राज्यसभा, लोकसभा। लोकसभा जो है वो सीधे सीधे लोगों को रिप्रेजेंट कर रही है, रिप्रेजेंटेटिव है। It is the house of the people, so that's why इसका नेम है लोकसभा। अब ऐसे में सरकार उस जनता की होनी चाहिए, तो जो जनता को रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो लोग इस हाउस में बैठते हैं। अब सभी लोगों को आप चुन करके मेंबर पार्लियामेंट के तौर पर बैठा देंगे लोकसभा के अंदर। सपोज कीजिए कि 500 सीट्स हैं लोकसभा की, यानी कि 500 कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं लोकसभा की, वहाँ से कितने भी कैंडिडेट खड़े हों, 1 2 3 4, कोई मायने नहीं रखता। जो जो कैंडिडेट हर कॉन्स्टिट्यूएंसी से जीतते जा रहा है वो उस सीट से उठ करके जाके लोकसभा में बैठ रहा है। अगर कोई जालंधर कॉन्स्टिट्यूएंसी से जीता है उसको एक सीट एलोकेट हो गई लोकसभा के अंदर। अगर कोई, अ, दिल्ली कॉन्स्टिट्यूएंसी से जीता है उसे एक सीट मिल गई लोकसभा के अंदर। तो इस तरह से सभी एमपीज मेंबर पार्लियामेंट लोकसभा में जाके बैठ रहे हैं। अब यहाँ पर पार्टी सिस्टम यूज़ होता है कंट्री के अंदर, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स भी लड़ सकते हैं और पार्टी सिस्टम होता है। पार्टी सिस्टम के तहत सभी पार्टीज़ ने, मान लीजिए कैंडिडेट नंबर 1 बीजेपी का है, मान लीजिए कैंडिडेट नंबर 2 कांग्रेस का है, कैंडिडेट नंबर 3 आम आदमी पार्टी का है, कैंडिडेट नंबर 4 मान लीजिए बहुजन समाजवादी पार्टी का, बीएसपी का। तो इस जालंधर कॉन्स्टिट्यूएंसी की सीट पर मान लीजिए कि कैंडिडेट नंबर वन जीता, यानी कि बीजेपी का कैंडिडेट। ठीक इसी तरह से लुधियाना कॉन्स्टिट्यूएंसी सीट से सपोज कीजिए कि कांग्रेस का कैंडिडेट जीता, तो इसी तरह से फिर इस हाउस में जालंधर की तरफ से जो पहुँचा है, जो पर्सन रिटर्न हुआ है लोकसभा के अंदर, वो बीजेपी का हुआ है और जो लुधियाना की तरफ से हुआ है वो कांग्रेस का हुआ है। तो इस तरह से इन पार्टीज़ के कैंडिडेट जीत जीत करके लोकसभा के अंदर पहुँचते जाएँगे। एट the end हम देखेंगे कि 500 मेंबर की इस लोकसभा में किसको किसको मेजॉरिटी प्राप्त हुई है, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी किसको मिली है, यानी कि इसका हाफ हो गया 250 और जिसको एक अधिक मिल जाएगा वो मेजॉरिटी में आ जाएगा ना। बाकी फिर टू नाइन, अगर 251 एक तरफ कर देता हूँ तो दूसरी तरफ 249 हो जाता है, तो ये मेजॉरिटी हो गई इसके सामने, ये माइनॉरिटी में आ गई। तो जिस भी पार्टी को मेजॉरिटी मिली है उस पार्टी को राष्ट्रपति के द्वारा ये अवसर दिया जाएगा कि वो सरकार बनाए। तो ये तो सारा प्रोसेस पार्लियामेंट का हो गया। अब आपको सरकार बनानी है, that is the executive. यानी कहने का मतलब ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन में वर्ड है council of minister, council of minister, लेकिन यहाँ पर एक बहुत महत्वपूर्ण शब्द है council of minister headed by the prime minister, headed by the prime minister. अब आप सपोज करिए कि हुआ ये है यहाँ पर कि बीजेपी को मिल गई है मान लीजिए 251 सीट्स, इस समय मौजूदा बीजेपी की सरकार है, एनडीए की सरकार है वैसे कहते हैं, वो भी समझा देते हैं। बीजेपी को 251 सीट्स मिल गई हैं, तो मान लीजिए प्रेसिडेंट जो हैं वो ऑफर प्रेजेंट करेंगे बीजेपी को कि आप आकर के सरकार बना लीजिए। सरकार बनाने का यहाँ पर अर्थ क्या है कि ये जो बीजेपी के 250 एमपी हैं लोकसभा के अंदर, अब बीजेपी के इन 250 एमपीज का जो ग्रुप है, ग्रुप ऑफ एमपीज, सांसद दल या ग्रुप ऑफ एमपीज या सांसदों का दल, ये सांसदों का दल अपना एक नेता चुनेगा, ये ग्रुप ऑफ एमपीज अपना एक लीडर चुनेंगे। Leader of the group of MPs of the BJP जो लोकसभा में बैठे हैं, तो leader of the group of MPs of the Lok Sabha by the BJP party, ये लोग अपना एक लीडर चुनेंगे। सपोज कीजिए कि बीजेपी को ढाई दो सौ इक्यावन सीटें मिली और इन सभी एमपीज के ग्रुप ने मिलकर के, सांसद दल ने मिलकर के नरेंद्र मोदी को अपना लीडर चुना, नरेंद्र मोदी को अपना लीडर चुन लिया। तो एक तरह से अब प्रेसिडेंट यहाँ पर बाउंड है कि उन्हें नरेंद्र मोदी को ही प्रधानमंत्री नियुक्त करना है। तो प्रेसिडेंट यहाँ पर नरेंद्र मोदी को पीएम की पोजीशन पर अपॉइंट करेंगे। तो इसलिए यहाँ पर लाइन है कि आर्टिकल 75 कहता है कि the PM shall be appointed by the president. तो यहाँ पर जो पीएम है नरेंद्र मोदी हैं, उसे अपॉइंट किया है प्रेसिडेंट ने, लेकिन वो अपॉइंट करने के लिए प्रेसिडेंट की यहाँ पर पर्सनल चॉइस नहीं चली है। प्रेसिडेंट यहाँ पर बाउंड थे। क्यों? क्योंकि एक तरह से लोकतंत्र है और लोकतंत्र भी कौन सा है, संसदीय प्रणाली वाला। हमारे यहाँ पे डेमोक्रेसी में हमने पार्लियामेंट्री सिस्टम फॉलो किया है, जिसमें उस समय में जो मौजूदा सरकार होगी, जो सुप्रीम गवर्निंग अथॉरिटी होगी देश की, उस पर जनता का विश्वास होना चाहिए। तो जनता ने जिन एमपीज को चुना वो जाकर के लोकसभा में बैठे। ऐसे में जिस पार्टी को मेजोरिटी मिली उस पार्टी के एमपीज ने अपना ग्रुप बना के अपना एक नेता चुना, वो उस नेता को प्रेसिडेंट बाउंड हैं प्रधानमंत्री नियुक्त करने के लिए। आई बात समझ में? और फिर इस प्रधानमंत्री के द्वारा जो जो नेम आइडेंटिफाई किए जाएंगे और प्रेसिडेंट को रेकमेंड किए जाएंगे, प्रेसिडेंट उन उन लोगों को मंत्री नियुक्त करेंगे। तो prime minister and ministers president के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं इस प्रोसेस के तहत। यानी कि यहाँ पर राष्ट्रपति के पास अपनी पर्सनल डिस्क्रिशन नहीं है कि वो किसे Prime Minister नियुक्त करेंगे। इतनी बात आपको स्थापित हो गई है, इसमें कोई दिक्कत है? लेकिन अब अगर इस प्रक्रिया के तहत हम जाएं तो प्राइम प्रेसिडेंट के पास कुछ सिचुएशनल डिस्क्रिशन है। मैंने आपको इसके विषय में पहले भी बताया था। सिचुएशनल डिस्क्रिशन की बात अगर करें तो ऐसा हो सकता है कि किसी भी पार्टी को 251 सीट्स नहीं आई। ऐसा हो सकता है कि 500 का हाउस है और मान लीजिए किसी एक पार्टी को 200 सीट्स आई हैं और किसी दूसरी पार्टी को 100 सीट्स आई हैं और तीसरी पार्टी को मान लीजिए कि 200 सीट्स आई हैं, नहीं तीसरी पार्टी को मान लीजिए कि 150 सीट्स आई हैं और एक, एक पार्टी को 50 सीट्स आई हैं, तो 50, 100, 150, 200 इस तरह से। तो इस, इस तरह से अगर हम जाएं तो किसी को भी 251 नहीं मिल रहा है, not at all. अगर ये 200 सीट्स वाले इन 50 सीट्स वालों के साथ भी गठबंधन कर लें तो भी 250 है, 251 नहीं। अगर ये सारे के सारे आपस में मिल जाएं, 150, 100, 250 इनका हो गया, तो भी मेजॉरिटी नहीं अचीव हो पा रही है। किसी भी तरह से इन्हें मेजॉरिटी अचीव करनी थी, या तो एक सिंगल पार्टी कर ले, या पार्टी नहीं कर पा रही है तो कोलिशन कर ले। कोलिशन का मतलब होता है गठबंधन। जैसे मैंने एनडीए वर्ड यूज़ किया, एनडीए इस समय देश में सरकार एनडीए की है। एनडीए का मतलब है national democratic alliance. National democratic alliance में सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी है, तो बीजेपी नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस का हिस्सा है। इसमें कई पार्टियां आ जाती, जैसे बहुत इंपॉर्टेंट पंजाब में आप रहते हैं तो आपको पता होगा, ये फार्म लॉस के अगेंस्ट जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, इससे थोड़ी पहले शिरोमणि अकाली दल यानी कि एसएडी भी इस नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस का पार्ट हुआ करती थी, शिरोमणि अकाली दल। आई बात समझ में? तो इस तरह से बीजेपी एक लार्ज पार्टी है इस एनडीए की, बट ये है एक गठबंधन, ये गठबंधन में चलते हैं, कोलिशन में चलते हैं। इसी तरह से कांग्रेस का भी एक अलायंस है, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, यूपीए, उसे यूपीए कहते हैं। इसलिए जब भी आप पढ़ेंगे तो 2004 से 2009, 2009 से 2014 तक यूपीए का कार्यकाल था। यानी कि उसमें एक बहुत बड़ी पार्टी के तौर पे कांग्रेस जरूर थी, लेकिन उसमें और बहुत सी पार्टीज जो थी वो पार्टिसिपेंट के तौर पर काम करती थी, तो वो भी एक कोलिशन था। मान लीजिए किसी सिंगल पार्टी को या फिर इलेक्शन से पहले के बने हुए किसी अलायंस को मेजोरिटी नहीं मिली, तो कोशिश फिर अब यहाँ पर क्या करें, ना तो किसी कोलिशन को मिल रही है ना पार्टी को मिल रही है। राष्ट्रपति के पास यहाँ पर सिचुएशनल डिस्क्रिशन आ जाती है कि अगर राष्ट्रपति ये भांप पा रहे हैं कि सरकार बन सकती है, तो ऐसे में प्रेसिडेंट ये कोशिश करते हैं कि जो लार्जेस्ट सिंगल पार्टी है या जो लार्जेस्ट कोलिशन है, लार्जेस्ट सिंगल पार्टी या लार्जेस्ट कोलिशन कोई है, तो सबसे पहली प्रेफरेंस लार्जेस्ट सिंगल पार्टी, तो एक पार्टी के पास 200 सीट्स हैं, फिर प्रेसिडेंट यहाँ पर उस पार्टी के, उस हाउस के सांसद दल के नेता को बुला सकते हैं और प्रधानमंत्री नियुक्त कर सकते हैं। नियुक्त करने के बाद उसे कह सकते हैं कि एक महीने के अंदर अंदर आप हाउस का, सदन का मत प्राप्त, विश्वास प्राप्त करें, यानी कि आप हाउस का कॉन्फिडेंस अचीव करें। तो यानी कि यहाँ पर अब आपने देखा कि Prime Minister हमारी कंट्री में तब भी बन सकते हैं अगर उनकी पार्टी को एब्सोल्यूट मेजॉरिटी नहीं मिली है, ये इसके बिना भी प्रधानमंत्री बन सकते हैं। और यहाँ पर ये प्रधानमंत्री की नियुक्ति प्रेसिडेंट पे बाउंड वाला सिस्टम नहीं था, यहाँ पर प्रेसिडेंट की डिस्क्रिशन यूज़ हुई है। प्रेसिडेंट ने अपनी विवेक का इस्तेमाल किया है और वो विवेक परिस्थितियों से उत्पन्न हुआ था, यानी कि वो कोई कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिशन नहीं है, वो सिचुएशनल डिस्क्रिशन है। क्योंकि अगर ये सिचुएशन ना खड़ी होती तो प्रेसिडेंट के पास कोई ऐसी डिस्क्रिशन नहीं है। जैसे गवर्नर के पास कई तरह की कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिशन है कि उन्हें वो करना ही करना है, परिस्थिति हो या ना हो, लेकिन राष्ट्रपति के पास ये परिस्थितियों से ही आता है, ये डिस्क्रिशन कॉन्स्टिट्यूशन से नहीं आता है। अगर ये परिस्थिति ना बनती और क्लियरली एनडीए को 251 मिलती तो फिर प्रेसिडेंट बाउंड थे एनडीए के ही, यानी कि बीजेपी के ही सांसदों में से जो सांसद दल का नेता है उसे निमंत्रण देने के लिए और उसे प्रधानमंत्री नियुक्त करने के लिए। तो it is a situational discretion. लेकिन यह भी सत्य है कि ये प्रेसिडेंट की डिस्क्रिशन है कि अगर किसी को क्लियर कट मेजॉरिटी नहीं है, हंग असेंबली हो चुकी है, तो ऐसे में वो लार्जेस्ट पार्टी के जो सांसद दल के नेता हैं उन्हें बुला करके प्रधानमंत्री नियुक्त कर सकते हैं और फिर उन्हें कह सकते हैं कि आप कॉन्फिडेंस अटेन करके बताइए। अब आपको एक महीने का समय दे दिया गया है, आप कॉन्फिडेंस प्राप्त करिए, यानी कि आप बिना मेजॉरिटी में हुए, बिना कॉन्फिडेंस प्राप्त किए भी एक महीने तक प्रधानमंत्री रह सकते हैं। आई बात समझ में? यानी कि यहाँ पर कंसेप्ट ये आ जाता है कि दोबारा चुनाव ना कराए जाएं, जनता पर बोझ ना डाला जाए, देश को सरकार विहीन ना रखा जाए, नई सरकार विहीन लंबे समय तक ना रखा जाए। लोकसभा डिसॉल्व हो रखी है, लोकसभा अब नई गठन हुई है और कोशिश की जाए इसी में से सरकार डिराइव की जाए, इसे फिर से डिसॉल्व करके नए सिरे से चुनाव ना कराए जाएं। और जो पिछली बार की बनी हुई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, चुनाव हो चुके हैं तो उनसे लोगों का विश्वास जा चुका है, उस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को कंटिन्यू ना कराया जाए, नए प्रधानमंत्री बनाए जाएं। आई बात समझ में? तो इस तरह से नए प्रधानमंत्री की चुनने की विधि पे कोशिश होती है। ऐसे में ये होता है कि अब प्रधानमंत्री चुन लिए गए हैं, फिर वो प्रधानमंत्री अब एक बार बन चुके हैं, पार्टीज भी देखती हैं कि दोबारा री इलेक्शंस होंगे, फिर दोबारा से कैंपेन होगा, जनता पर बोझ पड़ेगा, परिस्थितियां बिगड़ सकती हैं। ऐसे में प्रधानमंत्री के ऊपर पावर, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है कि वो किस तरह से लोगों को अपने साथ जोड़ें, यानी कि वो इन हाउस कैसे मैनेजमेंट करें कि वो अपने फेवर में और इक्यावन लोगों को लेकर के आएँ, ऐसे एमपीज़ वो अपने फेवर में लेकर के आएँ और इसके तहत फिर वो एक बहुमत अपना सिद्ध कर पाएँ। लेकिन ऐसे में उन्हें एंटी डिफेक्शन लॉ का ख्याल रखना पड़ता है कि वो इस तरह से एमपीज नहीं तोड़ सकते हैं दूसरी पार्टियों के कि वो एमपीज अगर अपनी पार्टी से डिफेक्ट हो रहे हैं तो वह एमपी अपनी लोकसभा की सदस्यता ही गंवा जाए। ऐसा भी एक लॉ है, उसके बारे में भी आप पढ़ोगे, उसे डिफेक्शन का लॉ कहते हैं। आई बात समझ में? तो ये प्रक्रिया होती है हमारे देश में, आप इससे हमेशा वाकिफ़ रहने चाहिए। कई बार आपको क्वेश्चंस में बैठा फंसा लिया जा सकता है कि अगर किसी पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिली तो क्या प्रधानमंत्री नहीं बन सकते? हंड्रेड परसेंट प्रेसिडेंट वहाँ पर अपनी डिस्क्रिशन यूज़ करेंगे और प्रधानमंत्री बनाए जा सकते हैं। आई बात समझ में? ऐसी कोई बंदिश या कोई परेशानी नहीं है। और उन्हें फिर कहा जा सकता है कि एक महीने के अंदर अंदर आप अपना विश्वास प्राप्त करके दिखाइए, और अगर फिर वो विश्वास प्राप्त नहीं कर पाते हैं फिर वो प्रधानमंत्री बने रहने के लायक नहीं है। आई बात समझ में? क्लियर हो गया? ये पहला एस्पेक्ट है। एक और एस्पेक्ट है। एस्पेक्ट ये है कि कई बार एक, एक पॉइंट पे और डिस्क्रिशन आ जाती है। यहाँ पर तो आपने डिस्क्रिशन देखी, दूसरे पॉइंट पे डिस्क्रिशन ये है कि भाई सडनली Prime Minister का डिमाइस हो गया, Prime Minister की डेथ हो गई सडनली। अब Prime Minister की डेथ हो गई अगर सडनली तो आप क्या करेंगे? अगर कोई ऑब्वियस सक्सेसर नहीं है, मतलब कि उस पार्टी ने पहले से ही किसी को उस Prime Minister का सक्सेसर घोषित नहीं किया हुआ, यानी कि कोई डिप्टी पीएम या इस तरह की पहले से ही पोर्टफोलियो बनाया नहीं हुआ है, तो ऐसे में आप फिर क्या करेंगे? तो ऐसे में आप ये कर सकते हैं कि यहाँ पर भी प्रेसिडेंट को पूरी की पूरी शक्ति है कि वो किसी को भी प्रधानमंत्री नियुक्त कर सकते हैं। यहाँ पर उनके ऊपर कोई बंदिश नहीं है। और कन्वेंशन ये है कि प्रेसिडेंट यहाँ पर ये कोशिश करते हैं कि वही जो पार्टी, जिस पार्टी का प्रधानमंत्री अभी था, उसी के प्रधानमंत्री की डेथ हुई है और कोई ऑब्वियस सक्सेसर अभी नहीं है, उसी पार्टी से ही किसी को प्रधानमंत्री बनाएँ। और ट्रेंड जो फॉलो किया जाता था वो ये किया जाता था कि आप सीनियर मोस्ट मिनिस्टर को उस पार्टी में, आ, उस पार्टी से बिलोंग करने वाले सीनियर मोस्ट मिनिस्टर भी होंगे, उस सीनियर मोस्ट मिनिस्टर को आप Prime Minister घोषित करें, ऐसा ट्रेंड फॉलो होता था। लेकिन ये ट्रेंड को समझे हम ध्यान से, वो क्या होता था। ऐसा पहले भी हुआ था, जैसे कि जवाहरलाल नेहरू की जब भी डेथ हो गई, <coughs> तबीयत नासाज सी रहती थी, जुकाम कफ खांसी हो गया था, तब साइंस नहीं थी, लैब कम थी, पता नहीं हुआ तो तब भी कुछ हुआ। तो जवाहरलाल नेहरू की जब डेथ हो गई, फिर लाल बहादुर शास्त्री का जब समय आया, उनकी भी आपको पता है डेथ हुई थी, तो प्राइम मिनिस्टरशिप कंटेस्ट हुई थी उस समय में। इन परिस्थितियों में क्या हुआ कि वही किया उस समय में, सीनियर मोस्ट जो नेता हैं उस पार्टी के, उनको क्या अपॉइंट कर दिया गया, Prime Minister. वो कौन हुआ करते थे? गुलजारी लाल नंदा। तो गुलजारी लाल नंदा जो है, इन्हें दो दो बार प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है, एक्टिंग Prime Minister, क्योंकि ये सीनियर मोस्ट हुआ करते थे। ओके, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, गुलजारी एक्टिंग Prime Minister कौन अपॉइंट किए गए? गुलजारी लाल नंदा। पहले लाल बहादुर जी के समय में, और पहले जवाहरलाल नेहरू के समय में, फिर लाल बहादुर शास्त्री जी के समय में। ये कैसी पार्शियलिटी है? जवाहरलाल नेहरू जी फिर लाल बहादुर शास्त्री जी, या फिर जवाहरलाल नेहरू तो फिर लाल बहादुर शास्त्री। ये एक के साथ जी, एक के साथ जी नहीं। It is a prejudiced approach, it's a discriminatory and partisan approach, it's not good. इतनी बात क्लियर हुई? लेकिन आपको क्या लगता है हमेशा यही ट्रेंड फॉलो हुआ हमराज? ऐसा नहीं होता है। फिर आपको पता ही है ज्ञानी जैल सिंह, ये भी तो प्रेसिडेंट रहे हैं, इन्होंने ये ट्रेंड फॉलो नहीं किया। सीनियर मोस्ट आदमी कहते नहीं, कोई ऐसी कोई मुझ पे बाउंडेशन नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा कुछ भी नहीं कहा हुआ। तो इन्होंने क्या किया, एक यंग पर्सन को ही Prime Minister बना दिया। तो प्रेसिडेंट जैल सिंह ने राजीव गांधी 1984 आपको पता है, इंदिरा गांधी के सडन असैसिनेशन के बाद एक वैकेंसी क्रिएट होगी कि अब Prime Minister कौन बनेगा, तो सरदार, अ, प्रेसिडेंट जैल सिंह ने उस समय में राजीव गांधी को अपॉइंट कर दिया, जबकि वो सीनियर मोस्ट नहीं थे उस समय में, लेकिन फिर भी उन्हें कर दिया। तो ऐसे में बाद में कांग्रेस के उस समय के हाउस में, लोकसभा में जो सांसद दल थे, सांसद दल ने अपना नेता राजीव गांधी को ही चुना, वो ठीक है, और सबने उनको अपनी मोहर लगा दी, तो वो आगे कंटिन्यू हो गए बीइंग Prime Minister. ये तो हो गया। लेकिन अब आप कहेंगे सर यहाँ पर क्या हुआ कि सीनियर मोस्ट वाला कंसेप्ट फॉलो नहीं किया सर, अ, अ, प्रेसिडेंट जैल सिंह ने और राजीव गांधी को अपॉइंट कर दिया। लेकिन ये तो तय था कि अभी तक प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी, इसका मतलब कि कांग्रेस को उस हाउस में मेजॉरिटी प्राप्त थी। तो अब अगर उसी पार्टी से बिलोंग करने वाले एक दूसरे नेता को प्रेसिडेंट ने Prime Minister अपॉइंट कर दिया, जैसे कि राजीव गांधी को, तो क्या कांग्रेस के पास ये अथॉरिटी है कि वो राजीव गांधी को Prime Minister की पोस्ट से उतरवा करके अपना एक नया लीडर चुन ले? अगर कांग्रेस के सांसद दल के नेता उस समय में राजीव गांधी को अपना नेता ना चुन करके किसी और को अपना नेता चुनते, फिर प्रेसिडेंट बाउंड होते उस पर्सन को Prime Minister अपॉइंट करने के लिए, और फिर राजीव गांधी प्रे-, Prime Minister नहीं रहते।
Yes sir.
आई बात समझ में?
Yes sir.
वो बात अलग है कि प्रेसिडेंट के द्वारा की गई व्यवस्था वो कि जो कि एक इमरजेंसी में की गई, इमरजेंसी मतलब कि एक रिक्त स्थान क्रिएट हो गया, पॉलिटिकल वैक्यूम क्रिएट हो गया है कि सडन डेथ या डिमाइस हो चुका है उनका, ऐसी परिस्थिति में कोई ऑब्वियस सक्सेसर नज़र नहीं आ रहा है, और प्रेसिडेंट ने फिर नीलम, अ, प्रेसिडेंट ने फिर किनको ब-, बैठा दिया, राजीव गांधी को। अब जब राजीव गांधी को चुन लिया गया है, सीनियर मोस्ट सिस्टम वाला कंसेप्ट फॉलो नहीं किया गया है, ऐसे में वो इसलिए कंटिन्यू रह गए क्योंकि फिर सांसद दल ने अपना नेता राजीव गांधी को ही चुना और प्रधानमंत्री के रूप में स्वीकार किया। लेकिन उस वक्त यदि सांसद दल ये तय कर लेता कि हमें नहीं किसी, हमें राजीव गांधी नहीं, हमें किसी और को अपना सांसद दल का नेता चुनना है, तो राष्ट्रपति हमारे फिर बाउंड होते उस पर्सन को अपन, अ, राष्ट्र-, प्रधानमंत्री नियुक्त करने के लिए। ये बाउंडेशन है। तो इसी से आर्टिकल 75 परिभाषित हो जाता है कि प्रेसिडेंट ऑलवेज उस पार्टी के ही पर्सन को Prime Minister बनाने के लिए बाउंड है जो पार्टी जनता की एस्पिरेशन को रिज-, अ, रि-, अ, रिप्रेजेंट कर रही है in the form of majority seats in the Lok Sabha.
और अगर कोई डिस्क्रिशन है प्रेसिडेंट के पास तो वो सिंपली सिचुएशनल डिस्क्रिशन है, ताकि कंट्री कभी भी गवर्नमेंट लेस ना रहे, कंट्री में ऑलवेज एक गवर्नमेंट रहे, कभी कोई पॉलिटिकल वैक्यूम ना क्रिएट हो। इस परिस्थिति से यानी कि एनार्की से बचाना है, एनार्की ना आ जाए, अराजकता, ऑलवेज एक शासन हमारे यहाँ एग्जिस्ट करे, एडमिनिस्ट्रेशन फंक्शन करती रहे, क्योंकि स्टेट्स पर, स्टेट्स लेवल पे गवर्नमेंट नहीं है तो चलेगा, प्रेसिडेंट रूल लग जाएगा। सेंट्रल लेवल पर अगर गवर्नमेंट लेस हो गए हम तो फिर शासन कौन करेगा, क्योंकि हमारे ही यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन बार बार एक बात साबित कर रहा है आर्टिकल 74 कि किसी भी परिस्थिति में कभी भी प्रेसिडेंट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस के बिना काम नहीं करेंगे। तो इससे ये बात साबित होती है कि ऑलवेज प्रेसिडेंट को एड एंड एडवाइस करने के लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर चाहिए। इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया था कि अगर लोकसभा डिसॉल्व भी हो जाए तो भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर लैप्स नहीं करता जब तक कि नया काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ऑफिस में ना आ जाए। क्यों? क्योंकि प्रेसिडेंट आर्टिकल 74 के तहत ऑलवेज ये मैंडेट है कि प्रेसिडेंट एड एंड एडवाइस से ही काम करेंगे और प्रेसिडेंट को एड एंड एडवाइस देने के लिए we always need a council of minister. इसलिए जब तक नई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर नहीं आ जाती अपन पुरानी को डिसबैंड नहीं करेंगे। इसी वजह से ऑलवेज एक पॉलिटिकल कॉन्टिन्यूटी बनी रहे, सरकार विहीन राज्य ना हो कभी भी, इसके लिए और प्रेसिडेंट एक अकेले रूप में तानाशाह के तौर पर शासन ना करें, क्योंकि वो जनता को रिप्रेजेंट उस लेवल पर नहीं कर रहे, वो देश को, वो राष्ट्र को सिंबलाइज कर रहे हैं। ऐसे में हमने ये सिस्टम इस्टेब्लिश किया है। आई बात समझ में? तो आपने प्रधानमंत्री बनाए, अगर तुसे मेजॉरिटी पार्टी या मेजॉरिटी कोalition ने मोहर दे दी तो ठीक है, वरना आप बाउंड हैं फिर उस व्यवस्था को ख़त्म करके नए प्रधानमंत्री को नियुक्त करने के लिए जिसे मेजॉरिटी पार्टी या मेजॉरिटी कोalition ने, अ, सुनिश्चित किया है। और या फिर अगर किसी को भी एक बार अवसर देने के बाद या दूसरी बार अवसर देने के बाद मेजॉरिटी मिल ही नहीं रही है, कॉन्फिडेंस गेन ही नहीं हो रहा है, फिर आप उस कॉन्फिडेंस लेस Prime Minister के साथ कंटिन्यू नहीं हो सकते। फिर आप बाउंड हैं लोकसभा को डिसॉल्व करने के लिए और फ्रेश इलेक्शंस कंडक्ट कराने के लिए। ओके, ये तो एक प्र-, प्रक्रिया आपने हमने समझी, और दूसरी प्रक्रिया हम समझें, हाँ ये, अ, अच्छा दूसरी प्रक्रिया, अगर आप ये कह रहे हैं कि भैया आपके पास पहले से ही मेजॉरिटी होनी चाहिए तो ही आप प्रधानमंत्री बनेंगे, तो उसका उदाहरण यहाँ पर लिखा है कि मेजॉरिटी के बिना भी आप प्रधानमंत्री बन सकते हैं, फिर आपको मेजॉरिटी प्रूव करनी है। प्रेसिडेंट नीलम संजीवा रेड्डी ने चरण सिंह को 1979 में अपॉइंट किया था प्रधानमंत्री, कॉन्फिडेंस इन्होंने बाद में सीख किया था। और ये कैसे अपॉइंट हो गए थे? क्योंकि ये मोरारजी देसाई की 1977 की जनता पार्टी की जो सरकार है, मोरारजी देसाई की सरकार के समय में डिप्टी पीएम हुआ करते थे। आई बात समझ में? बाद में मोरारजी देसाई की सरकार गिर गई, फिर चरण सिंह ने सरकार गठन की और चरण सिंह को उस समय में कॉन्फिडेंस पूरा प्राप्त नहीं था। पहले ये प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं, फिर इन्होंने कॉन्फिडेंस प्राप्त किया है। ऐसे उदाहरण यहाँ पर स्थापित हैं। उस समय नीलम संजीवा रेड्डी ने प्रधानमंत्री नियुक्त किया था। और आपको मैं बता देना चाहता हूँ, पूरे भारत भर का ये प्रधानमंत्री के मामले में पहला केस हुआ है जब प्रधानमंत्री को कॉन्फिडेंस प्राप्त नहीं था अभी हाउस का, फिर भी उन्हें प्रधानमंत्री नियुक्त कर दिया नीलम संजीवा रेड्डी ने, और फिर इसके बाद उन्होंने कॉन्फिडेंस प्राप्त किया हाउस का। आई बात समझ में? तो नीलम संजीवा रेड्डी और चरण सिंह का ये पहला केस था। आई बात समझ में? इसके अलावा अब दो चीज़ें और आ जाती हैं। यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, 1980 का दिल्ली हाई कोर्ट का फैसला है। दिल्ली हाई कोर्ट का फैसला क्या आ जाता है, देखिए। अब अगली बात, पहली बात तो बिना मेजॉरिटी पाए भी आप बन सकते हैं प्रधानमंत्री, एक बात सिद्ध हो गई। और इसे पहली बार एग्जीक्यूट कब किया गया? 1979, राष्ट्रपति नीलम संजीवा रेड्डी, प्रधानमंत्री चरण सिंह, जो कि मोरारजी देसाई की सरकार में डिप्टी पीएम थे। देखिए कहानी देखिए डिप्टी पीएम की, जवाहरलाल नेहरू की सरकार में सरदार वल्लभ भाई पटेल डिप्टी पीएम, ठीक है जी। इंदिरा गांधी की सरकार में मोरारजी देसाई डिप्टी पीएम, मोरारजी देसाई की सरकार में चरण सिंह डिप्टी पीएम। इस तरह से ये डिप्टी डिप्टी करते रहते हैं और ये डिप्टी पीएम सिस्टम चलता ही रहता है। वीपी सिंह की सरकार 1989 के समय में चौधरी देवीलाल डिप्टी पीएम के तौर पर थे। इस तरह से डिप्टी पीएम के प्रोफाइल आते हैं, मैं अभी आगे आपको पढ़ाऊंगा। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में लाल कृष्ण आडवाणी डिप्टी पीएम के तौर पर थे। तो इस तरह से डिप्टी पीएम के पोस्ट हमारी कंट्री में एग्जिस्ट किए हैं पहले भी, ओके। तो ये डिप्टी पीएम हुआ करते थे। 1980 में दिल्ली हाई कोर्ट का एक और फैसला आया और इसमें एक और चीज़ आई, जैसे पहले बिना कॉन्फिडेंस के या प्रधानमंत्री, इसमें अगर आप दोनों में से, वैसे ये कहा गया है कि देश का प्रधानमंत्री किसी एक हाउस का मेंबर होना मैंडेटरी है। देश का प्रधानमंत्री किसी एक हाउस का मेंबर होना मैंडेटरी है, यानी कि प्रशांत, आप देश के प्रधानमंत्री तभी हो सकते हैं यदि आप लोकसभा या राज्यसभा में से किसी एक हाउस के मेंबर हैं। तो ये कहा गया है कि देश का प्रधानमंत्री पार्लियामेंट का मेंबर होना चाहिए।
Yes sir.
ये बात क्लियर हो गई।
Yes sir.
दूसरी बात, मेंबर होना चाहिए तो आप प्रधानमंत्री बने रहेंगे। प्रधानमंत्री बनने के लिए आपको मेंबर होना मैंडेटरी नहीं है, प्रधानमंत्री नियुक्त होने के लिए मेंबर होना जरूरी नहीं है।
Yes. Member होना जरूरी नहीं है।
1980 का दिल्ली हाई कोर्ट का निर्णय कहता है कि अगर आप लोकसभा या राज्यसभा में से किसी भी हाउस के मेंबर नहीं हैं तो भी आप Prime Minister नियुक्त हो सकते हैं, तो भी आप Prime Minister नियुक्त हो सकते हैं। शर्त ये है, शर्त ये है कि आपको छः महीने के अंदर अंदर किसी भी हाउस की या तो लोकसभा या राज्यसभा की मेंबरशिप ऑक्यूपाई करनी है। मैंने ये नहीं कहा कि आपको इलेक्ट होना है, मैंने कहा मेंबरशिप नॉमिने मेंबरशिप प्राप्त करनी है। मतलब ये यहाँ तक जाती है बात कि आप या तो लोकसभा या राज्यसभा से इलेक्ट होके मेंबर बन जाएं और या आप नॉमिनेटेड ही मेंबर बन जाएं। और आप जानते हैं कि राष्ट्रपति को राज्यसभा में 12 मेंबर नॉमिनेट करने की आज़ादी है और लोकसभा में 2 एंग्लो इंडियन। मतलब आपके देश में एक ऐसे भी प्रधानमंत्री हो सकते हैं जिन्होंने ज़िंदगी में कभी लोकसभा या राज्यसभा का चुनाव नहीं देखा, वो सिंपली नॉमिनेटेड हैं। मतलब ये है कि एक पार्टी है, उस पार्टी को लोकसभा में मेजॉरिटी मिल गई और उस पार्टी के पार्टी प्रेसिडेंट जो हैं वो अमित शाह हैं, और अमित शाह को ऐसा लगता है कि देश में नरेंद्र मोदी से बेहतर प्रधानमंत्री नहीं हो सकते। लेकिन नरेंद्र मोदी चुनाव कभी लड़ते ही नहीं, उनको दीवानापन है, कहते हैं मैं चुनाव तो नहीं लड़ूंगा, प्रधानमंत्री बन सकता हूं अगर कहो तो। अब ऐसे में शर्त यह कहती है कि वो बिना किसी हाउस के मेंबर पहले तो छः महीने प्रधानमंत्री रह सकते हैं। तो अमित शाह जो कि उस समय में उस पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी जिसको कि मेजॉरिटी सीट्स मिल गई लोकसभा में, उसके पार्टी प्रेसिडेंट हैं, तो उन्होंने अपने सांसद दलों को, यानी कि लोकसभा में बीजेपी के जितने सांसद हैं मेजॉरिटी पार्टी, उनको यह संदेश भेजा कि आप अपने सांसद दल का नेता चुने, किनको? नरेंद्र मोदी को। तो राष्ट्रपति फिर उन्हें प्रधानमंत्री नियुक्त करेंगे। अब राष्ट्रपति ने उन्हें प्रधानमंत्री नियुक्त कर दिया। अब शर्त यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा वो बिना किसी हाउस के मेंबर के छः महीने तक।